हेलो एवरीवन, आज है फर्स्ट फरवरी और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं IREDA के बारे में। 186 रुपीस का शेयर है। आज देखा जाए तो अभी भी तकरीबन पौने तीन परसेंट की तेज़ी है। हालांकि मॉर्निंग में पाँच परसेंट का अपर सर्किट लगा ज़रूर था। देखिए आज मॉर्निंग में बाज़ार काफ़ी अच्छे मूड में था और बजट का दिन भी था, तो जनरली ये होता ज़रूर है कि जिस दिन बजट होता है सुबह में बाज़ार अच्छे मूड में होता है, लेकिन बाद में आफ्टरनून से बाज़ार में गिरावट दिखना शुरू हो जाती है। आज अगर आप रेलवे कंपनियों की भी बात करेंगे तो रेल विकास निगम जो कि 317 पे था, अभी हालांकि ढाई परसेंट का डिक्लाइन है, लेकिन अगर कुल मिलाकर देखोगे तो पाँच परसेंट का डिक्लाइन है, क्योंकि मॉर्निंग में तकरीबन तीन परसेंट की यहाँ पर तेज़ी भी थी। तीन सौ सत्रह से ये तीन सौ पर आ चुका है। आईआरएफसी भी अगर आज अगर देखें तो गिरावट यहाँ पर भी है, एक सौ अस्सी रुपये से भी ऊपर था और अभी एक सौ सत्तर के करीब आ चुका है। ये मॉर्निंग में अच्छी रफ्तार थी यहाँ पर, अब डिक्लाइन आ रहा है। इरकॉन में भी सेम चीज़ है, मॉर्निंग में अच्छी तेज़ी थी यहाँ पर, अब डिक्लाइन आ रहा है। बजट के बाद गिरावट शुरू देखने को मिल रही है। हालांकि बजट में अगर हम देखें तो अच्छी अनाउंसमेंट हुई है इन कंपनियों के लिए भी, IREDA के लिए भी बात करेंगे उसके बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो 186 रुपीज़ का शेयर है, तकरीबन ढाई परसेंट की अभी तेज़ी है। एक महीने में देखोगे तो तेज़ी शानदार है। एक सौ तीन रुपये से लगातार भागा है ये, एक महीने से भी कम के टाइम में। ग्यारह जनवरी को ये आपको एक सौ तीन रुपये पर मिल रहा था, तो बीस दिनों के अंदर कह सकते हैं कि अस्सी परसेंट की तेज़ी है यहाँ पर। एक साल में देखेंगे तो हालांकि उतनी पुरानी लिस्टिंग नहीं है, अभी नवंबर की ही इसकी लिस्टिंग हुई है, तब ये बत्तीस रुपये का था। जो इसका आईपीओ प्राइस था नवंबर में वो बत्तीस रुपये का था। लिस्टिंग हुई पचास पे, end of the day close हुआ साठ पे। कुछ टाइम रहा, मतलब चार पाँच दिन रहा ये साठ से पैंसठ के करीब, फटा तो ऐसा फटा एक सौ बीस पे गया। फिर गिरावट आई, सिंगल डिजिट में भी आ गया था एक सौ बीस से नाइन्टी फाइव तक आया था ये। कुछ टाइम बिताया उसने सौ रुपये के आसपास, कुछ टाइम मतलब मुश्किल से हफ्ता दस दिन बिताया उसने, फिर फटा ये, फिर तेज़ी आ गई बिल्कुल पहले की तरह, ठीक है। अब यहाँ से मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि वापस से आपको ऐसे फॉर्मेशन देखने को मिलेंगे, थोड़ी सी गिरावट के साथ कंसोलिडेशन। मैं ऐसा एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि देखो ऐसा होगा ज़रूर। यहाँ पर कंपनी ख़राब नहीं है, शानदार कंपनी है, लेकिन जाहिर सी बात है भाई साहब, ये इतनी बड़ी तेज़ी जब आ गई है तो कंसोलिडेशन बनता है। जबकि देखो बाज़ारों में खबरी अच्छी, मतलब जो खबर है वो अच्छी है। अभी जब राम मंदिर का इनॉग्रेशन हुआ था तभी पीएम मोदी ने वहाँ पर कहा था कि एक करोड़ तक की ये जो सोल, जो सोलर रिन्यूएबल एनर्जी है, रूफटॉप वगैरह, वो बनाने का काम होने वाला है यहाँ पर। और आज भी, भी बजट में सेम चीज़ बोली गई है। तो ये होगा यहाँ पर कि आने वाले टाइम में रिन्यूएबल्स की तरफ बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा। और ये कंपनी करती क्या है, लोन देने का ही काम करती है। और कई सारी कंपनीज आएगी इस सेक्टर में, रिन्यूएबल वाले सेक्टर में कई सारी कंपनीज आएगी, और जब उनको लोन की ज़रूरत पड़ेगी तो ये कंपनी भी है, लेकिन एक ये एक लौती कंपनी भी नहीं है।
आरईसी भी इस सेक्टर में घुसा है, ठीक है, पीएफसी भी घुसने वाला है। तो देखा जाए तो ये एक लौती कंपनी नहीं है, कोई ऐसा एडवांटेज नहीं है कि भैया इन्हीं से लोन लेना होगा। बहुत सारी सर, अप-, असो जो सरकारी पीएसयूज है वो, वो वहाँ पर होगी, मार्केट शेयर वहाँ पर भी जाएगा। आज वॉल्यूम देखें तो बड़ी क्वांटिटी में है, 9 करोड़ 40 लाख से भी ज़्यादा की क्वांटिटी में शेयर ट्रेड होते नजर आए। देखो गिरावट एक्सपेक्टेड रहेगी यहाँ पर आज, और शायद हो सकता है कि जो 5% का अपर सर्किट थे मार्केट क्लोज होते शायद ये 5% का ना रहे और शायद ये 2-3% का डिक्लाइन भी दिखा दे। यहाँ पर अगर बात करी जाए इस कंपनी को लेकर तो according to money control user 100% लोग कह रहे हैं खरीदारी करो, बेचने की बात कोई भी नहीं कर रहा है, मैं भी नहीं करूंगा। हालांकि डिविडेंड पे करेगा ये, अभी तक नहीं करा, अभी रिसेंट लिस्टिंग है, लेकिन इस साल डिविडेंड पे करने के चांसेस ज़्यादा है क्योंकि, क्योंकि कंपनी जो है वो प्रॉफिटेबल है, इनके रेवेन्यू अच्छे हैं, इनके प्रॉफिट्स भी देखोगे तो वो शानदार है, ग्रोथ शानदार है यहाँ पर। लेकिन जो चीज़ मुझे खटक रही है वो जो मैं पिछले कई टाइम से बोल रहा हूँ वो है वैल्यूएशन। इसका जो पी है वो 41 पे जा चुका है, 41 का पी हो चुका है इसका, 41 42 का पी हो चुका है इसका। सेक्टर पी 19-20 का है, महंगा है ये, काफ़ी महंगा है। और देखो सरकारी कंपनियां इतने हाई पी पे नहीं होती, हालांकि कुछ है, लेकिन यहाँ पर इसके कंपटीटर्स के मुकाबले अगर मैं इसको कंपेयर करता हूँ, जो कि इनके कंपटीटर्स है पीएफसी जिसका 9 का पी है, आरईसी जिसका 11-12 का पी है, इवन आईआरएफसी जिसने बहुत बड़ी तेज़ी दिखाई है उसका 36 का पी है। हालांकि आईआरएफसी को इसके साथ कंपेयर करना थोड़ी सी जल्दबाजी होगी, जनरली इसकी कंपैरिजन आरईसी और पीएफसी के साथ ही होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर अगर आप इसको आईआरएफसी से कंपेयर करते हो तो आईआरएफसी वो रेलवे को लोन देती है, जिसका मतलब यह है कि वो गवर्नमेंट बॉडी को ही लोन दे रही है, जिसका रिकवरी रेट अच्छा ही होगा, डिफ़ॉल्ट होने के खतरे ना के बराबर होते हैं। लेकिन यहाँ पर डिफ़ॉल्ट के खतरे रहेंगे। कोई भी एनालिस्ट खरीदारी करने की बात नहीं करे इस लेवल पर। और जहाँ तक बात करेंगे फिनेंशियल्स की तो वो अच्छे हैं, बुरे नहीं हैं। रेवेन्यू काफ़ी अच्छा है इनका, और रिजल्ट्स के बाद तेज़ी और ज़्यादा यहाँ पर देखने को मिली ज़रूर थी हमें। 335 करोड़ का इनका प्रॉफिट भी था, और आने वाले क्वार्टर में और बड़े प्रॉफिट की एक्सपेक्टेशन होगी। अगर अच्छे आएंगे तो बेहतर होगा, नहीं आएंगे तो दिक्कत होगी। शेयर होल्डिंग को लेकर बात अगर हम करें तो प्रमोटर की होल्डिंग जो है वो 75% की है, और अभी भी नया शेयर होल्डिंग पैटर्न आया नहीं है दिसंबर क्वार्टर में, क्योंकि जनरली देखा जाए तो ये वो शेयर होल्डिंग पैटर्न है जब इसकी लिस्टिंग हुई थी तब प्रमोटर के पास 75% का स्टेक था, बड़े इंस्टीट्यूशन के पास भी था, 3.94 म्यूचुअल फंड के पास था, 4.59 डोमेस्टिक के पास था, 3.95 एफ आईज लेकर बैठे थे।
और यहाँ पर ये सोचना ज़रूरी है कि भाई साहब जब शेयर ने इतनी बड़ी तेज़ी दिखाई तो बेच कौन रहा था, खरीद कौन रहा था, बड़े इंस्टीट्यूशन ने खरीदा है कि बेचा है, वो देखना ज़रूरी है। क्योंकि देखो अब बड़े इंस्टीट्यूशन जो है वो पहले की तरह नहीं रहे हैं। कि पहले क्या था कि भैया अगर इंस्टीट्यूशंस बाइंग आती थी तो जनरली वो लॉन्ग टर्म के लिए रहते थे, कम से कम वो साल दो साल तीन साल तो रहते ही थे वहाँ पर, और अगर बेचते भी थे तो, तो सब कुछ नहीं बेचते। लेकिन अभी अगर आप देखोगे तो म्यूचुअल फंड भी जो है ना वो भी अब ट्रेडर की तरह बिहेव कर रहा है, या फिर कह लो कि स्विंग ट्रेड कर रहा है। वो लॉन्ग टर्म के लिए अब बहुत कम कंपनियों में रहते हैं। यहाँ पर अगर आप देखोगे जैसे कि अभी हाल फिलहाल में एक प्राइम एग्जाम्पल है सुजलॉन का, जहाँ म्यूचुअल फंड ने खरीदारी करी बड़े पैमाने पर, लेकिन एक ही क्वार्टर में बहुत बड़ी बिकवाली भी कर दी। तो ये हो रहा है यहाँ पर। अभी 3.94% का स्टेक है, नवंबर के था, बड़े इंस्टीट्यूशन के पास अच्छी खासी क्वांटिटी थी ज़रूर, लेकिन देखना इंटरेस्टिंग होगा कि जब बत्तीस रुपये से ये 180 पे चला गया, 185 पे चला गया, 150 पे गया, तब कौन खरीद रहा था, कौन बेच रहा था, उन्होंने बेचा या मतलब या, या फिर और ख़रीदा, वो देखना इंटरेस्टिंग होगा। और मेरे हिसाब से शायद प्रॉफिट टेकिंग करी हो सकती है यहाँ पर। रिटेल ने बहुत बड़ी क्वांटिटी खरीदी थी तब, 12.52% का स्टेक में जो रिटेल के पास था वो 12.41% का स्टेक था। अदर पार्टीज़ के पास 0.11% का स्टेक था उस टाइम पर। अभी जैसे ही इसके नई शेयर होल्डिंग पैटर्न आएगी बात करेंगे उसके बारे में, अभी तो नहीं आई है तो कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी। ओवरऑल अगर मैं IREDA के बारे में बात करूँ, देखो कंपनी ख़राब नहीं है, कंपनी लोन देने का काम करती है रिन्यूएबल एनर्जी वाले सेक्टर्स को, जो कि बहुत अच्छी बात है। और आगे मैं उम्मीद करूंगा कि इस सेक्टर में और बड़े प्लेयर्स आएंगे और लोग आएंगे, छोटे मोटे प्लेयर्स आएंगे यहाँ पर, और कहीं ना कहीं जो लोन की ज़रूरत होगी वो यही कंपनी पूरी भी करेगी। लेकिन कंपटीशन और भी ज़्यादा तगड़ी रहेगी यहाँ पर, आरईसी और पीएफसी से भी इनको और भी कुछ बड़े प्लेयर्स होंगे यहाँ पर लोन वगैरह के लिए। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि जिस वैल्यूएशन के ऊपर बैठा है ये सस्ता तो नहीं है, ये महंगा वैल्यूएशन है, और यहाँ पर एटलीस्ट एंट्री लेवल मुझे उतना सही नहीं लगता है। बत्तीस रुपये से अगर आप काउंट करोगे तो भैया पैसा तो इसने 600% का रिटर्न कमा कर दे दिया है आप, आपको। सिक्स एक्स जो रिटर्न है वो यहाँ पर बने ज़रूर है। और यही वजह है कि यहाँ से मुझे लगता है कि जब भी आप इससे पहले भी देखोगे तो इस तरह के फॉर्मेशन बने थे, फिर गिरावट के साथ कंसोलिडेट किया था और जो गिरावट थी वो 20% की हुई थी यहाँ पर। इस बार भी मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि यहाँ से जब भी गिरेगा तो एटलीस्ट 15-20% का डिक्लाइन देखने को मिलेगा, और तब जाके यहाँ पर एक रिस्क फैक्टर वाला होगा कि मतलब खरीदारी के मौके बनेंगे। अभी नहीं, मैं इतना ही कहूँ कि वेट एंड वॉच, जल्दबाजी यहाँ पर मत करना। लॉन्ग टर्म का फ्यूचर अच्छा ज़रूर है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप किसी भी लेवल पे जाके खरीदारी करने बैठ जाओ। यहाँ से रिस्क मुझे ज़्यादा लगता है और यही वजह है कि मैं वेट करने की बात कर रहा हूँ। अगेन ये कोई बाई सेल रिकमेंडेशन नहीं है, बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर अगर पहली बार है तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और इंडियन रिन्यूएबल एनर्जी के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.